कार्यकर्ताओं और सरकार में पाँच घंटे चली बैठक, लेकिन नहीं बनी सहमति, जारी रहेगी हड़ताल। सबसे बड़ी खबर आ रही है हरियाणा से। यूनियन अध्यक्ष सुरेखा और महासचिव सुनीता ने मीटिंग के बाद जारी बयान में बताया कि सरकार के साथ तीन दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन राज्य की बीस हजार आशा वर्कर्स मजबूती के साथ हड़ताल पर डटी है। यह सरकार को तय करना है कि वह आंदोलन को कितना लंबा खींचना चाहती है। हम आपको बता दें कि पिछले चौवन दिनों से हड़ताल चल रही है। आशा कार्यकर्ताओं की शुक्रवार को यानी कल जो है हरियाणा सरकार के साथ पाँच घंटे तक बैठक चली, पाँच घंटे तक मैराथन बैठक चली और बैठक में सभी दस मांगों पर मंथन किया गया, लेकिन सरकार ने केवल आश्वासन दिया। वहीं केवल आश्वासन पर हड़ताल खत्म करने को लेकर आशा कार्यकर्ता यूनियन पीछे हटने को तैयार नहीं है। ऐसे में बैठक के बाद यूनियन ने ऐलान किया कि जब तक उनकी मांगे जमीनी स्तर पर पूरी नहीं हो जाती तब तक हड़ताल जारी रहेगी। अब पंचकूला के पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में सुबह 11 बजे से शुरू बैठक शाम 4 बजे तक चली। सरकार की तरफ से मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव राजेश खुल्लर ने बैठक की अध्यक्षता की, जबकि स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव जी Anupama, NHM national health mission के निदेशक राज नारायण कौशिक, आशा कोऑर्डिनेटर चांद सिंह मदान शामिल रहे। यूनियन की ओर से आशा वर्कर्स यूनियन हरियाणा के अध्यक्ष सुरेखा, महासचिव सुनीता सीटू, महासचिव जय भगवान, यूनियन उपाध्यक्ष प्रवेश रानी, कोषाध्यक्ष अनीता व उपाध्यक्ष तमाम आशा कार्यकर्ताएं भी मौजूद रही। 10 अक्टूबर तक हड़ताल, 8 को करनाल में ललकार रैली। यूनियन अध्यक्ष सुरेखा और महासचिव सुनीता ने मीटिंग के बाद जारी बयान में बताया कि सरकार के साथ तीन दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन राज्य के बीस हजार आशा वर्कर की मजबूती के साथ हड़ताल पर डटी है। आज भी यह सरकार को तय करना है कि आखिर वो आंदोलन को कितना लंबा खींचना चाहती है। राज्य में आशा कार्यकर्ताओं की हड़ताल 10 अक्टूबर तक जारी रहेगी। 8 अक्टूबर को प्रदेश की सभी आशा कार्यकर्ता करनाल में ललकार रैली करने जा रही है। हम आपको बता दें कि हरियाणा आशा कार्यकर्ताओं का सबसे पहला मांग है सरकारी कर्मचारी का दो दर्जा मिले, दूसरा छब्बीस हजार रुपया न्यूनतम वेतन दिया जाए, तीसरा इंसेंटिव में पचास प्रतिशत कटौती की बहाली हो और चौथा ईपीएफ और ईएसआई की सुविधा मिले, पांचवा रिटायरमेंट उम्र पैंसठ साल किया जाए और सम्मानजनक पेंशन मिले, छठा ग्रेच्युटी की मांग की जा रही है। तो हरियाणा से सबसे बड़ी खबर आ रही है, यानी कि हड़ताल समाप्त नहीं हुआ, हड़ताल लगातार चलेगी, क्योंकि सरकार आश्वासन दिया है, वार्ता होने वाली है। वार्ता होने के बाद जब मुख्यमंत्री से वार्ता होगी तो उसके बाद ही आशा कार्यकर्ताओं की हड़ताल के बारे में कहा जा सकता है कि।